गरीब का घास का घर और फ्रोग बहुत समय पहली की बात है जोतपुर गाउं में खुस्बू नाम की एक लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी खुस्बू के माता पिता बहुत गरीब थे वो जंगल से लक्रियां काट कर बेचा करते थे लक्रि बेचकर उन्हें जो भी पैसे मिलते थे उसी से वे अपना गुजर बसर करते थे एक देन खुस्बू के माता पिता जंगल से लक्रियां काटने जाते हैं लेकिन साब होने पर भी वे दोनों लोटकर घर नहीं आते ये देखकर खुस्बू को अपने माता पिता की जिनता होने लगती है देखते ही देखते रात हो जाती है तब खुस्बू सोचती है लगता है मेरी माता पिता किसी मुसीबत में फसके है मुझे फोरण जाकर उन्हें ढूनना चाहिए उसके बाद खुस्बू हिम्मत करके किसी तरह जंगल में पहुँच जाती है और जंगल में अपने माता पिता को ढूनने लगती है मा पिता जी कहा है आप लोग मा इस तरह खुस्बू जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर अपने मा पिता जी को ढूनने लगती है तब जंगल मे एक जादूगर्णी की नजर खुस्बू पर पड़ती है और वह सोचती है। मुझे काफी दिनों से अपने घर पर काम करने के लिए एक नौकरानी किया वसकता थी। ये लड़की मेरे घर की नौकरानी बनने के लिए बिल्कुल सही है। मैं इसे अभी पकर कर अपने गर लेकर जाती हूँ। उसके बाद जादूगर्णी खुस्बू के सामने पहुंच जाती है। जादूगर्णी का डरावना रूप देखकर खुस्बू घबरा जाती है और महां से भागने लगती है। लेकिन तभी जादूगर्नी अपनी जादू से एक रसी निकाल कर खुस्बू के उपर फैक देती है और उस रसी में खुस्बू को जकर कर अपने और खीच लेती है तभी खुस्बू उस जादूगर्नी से कहती है कौन हो तुम छोड़ दो मुझे मुझे घर जाने दो प्लीज छोड़ दो मुझे अब मैं तुम्हे नहीं छोड़ूंगी आज से तुम मेरे घर की नाकरानी बन कर रहोगी और मेरे घर का सारा काम करोगी नहीं नहीं अब मेरे साथ ऐसा मत करो मैं यहापने मात पिता को ढूनने आई हूँ मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ प्लीज मुझे छोड़ दो जाने दो मुझे तुम चाहे जितना भी गिर गिरा लो लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला अब चुप चाप से चल मेरे साथ उसके बाद जादूगर्णी जवरदस्ती खुस्बू को अपने साथ अपने घर ले जाती है और फिर जादूगर्णी खुस्बू से सारे दिन अपने घर का काम करवाती है बेचारी खुस्बू दिन भर काम करके ठक जाती है लेकिन जादूगर्णी को उस पर बिल्कुल भ खुस्बू को भागते हुए देख लेता है और वह जादूगर्णी को सारी बाते बता देता है जादूगर्णी भागते हुए खुस्बू का पीछा करने लगती है और थोरी ही देर में वह खुस्बू को पकरकर अपने घर ले आती है और वह जादूगर्णी खुस्बू से क जना कहकर जादू करनी अपने हतियार से खुस्बू का एक पैर काट देती है और उसे लोहे के जनजीर से बान देती है और वह खुस्बू से कहती है अब तु यहां से भागने की चाहे जितनी भी कौसिस कर ले लेकिन तु यहां से भाग नहीं पाएगी अब तुझे मेरी ये जादूगर्नी खुस्बू से कहती है सुन रेलर की मुझे बहुत जोरा की भूक लगी है तु नदी किनारे जा नदी किनारे एक बहुत बड़ा फोलो का पेर है उस पेर पर रोज बहुत सारे पंची आते हैं अब तु जल्दी से जा और मेरे लिए धेर सारे पक्षी को पकर क कर लेया उसके बाद मैं मजे से सारी पक्षियों को खाऊंगी इतना बोलकर जादूगर्नी खुस्बू के हाथों में धनु स्वान पकड़ा देती है उसके बाद खुस्बू पंचीयों को पकड़ने के लिए नदी किनारे पहुंच जाती है लेकिन तभी अचनक नदी के कि किनारे बैठा मगरमच खुस्बू पर हमला कर देता है खुस्बू अपना जान बचाने के लिए मगरमच पर वान चलाना सुरू कर देती है लेकिन उन बानों का मगरमच पर कोई असर नहीं पड़ता यह देखकर खुस्बू आसे भागने की कोशिस करती है लेकिन एक पैर क खुस्बू को खाने के लिए आगे बढ़ता है तभी वहाँ पर रानी परी परगट हो जाती है रानी परी अपनी जादू से जलता हुआ मसाल मगरमच के उपर फैट देती है जिससे मगरमच धब्रा कर पानी के अंदर भाग जाता है खुस्बू का एक पर कटा हुआ था यह देखकर रानी परी को खुस्बू पर तरसा जाता है उसके बाद रानी परी खुस्बू से सारी सच्चाई पूशती है और खुस्बू रानी परी को बुरी जादूगर्नी की सारी सच्चाई बता देती है जादूगर्नी की अत्याचा के बारे में सुनने के बाद रानी परी को बहुत गुश्सा आता है और वह उसी बगत अपनी जादूई सकती से एक तेज रोसनी परगट करती है देखते ही देखते उस रोसनी से मौजूद आसपास के हरे बरे घास हिकटे हो जाते हैं और फिर थोड़ी देर बाद सभी घास आपस में जुर कर एक घर का रूप धारन कर लेती है उसके बाद रानी परी अपनी जादूई चड़ी से एक घास का फ्रोग परगट कर खुस्बू को देते हुए कहती है सुनो खुस्बू ये घास का घर कोई मामली घर नहीं बलकि एक जादूई घास का घर है और ये फ्र फ्रोग तुमारी हर इक्षा को पूरा करेगा इस फ्रोग से तुम जो कुछ भी मांगोगी तुमारी सारी इक्षा पूरी होगी सबसे पहले तुम इस जादूई घास के फ्रोग को पहन लो और जाओ उस जादूगरने से अपना हिसाब बराबर कर लो इतना क्या कर रानी प और उस घर को जादूगरनी के पास चलने को कहती है खुस्बू के कहने पर घास का घर उड़ते हुए जादूगरनी के पास पहुँच जाता है उसके बाद खुस्बू घास के घर से कहती है सुनो जादूगरनी ने मुझे पर बहुत अत्याचार किया है आप इसी वक्त इसे सवक सिखाओ खुस्बू के इतना कहते ही उस जादूगरनी के घर से एक बड़ी सी जादूगरनी पर हमला कर देती है जादूगरनी को कुछ भी सोचने समझने का मौका नहीं मिलता देखते ही देखते वो कुलारी जादूगरनी का दोनों पैर और हाथ काट देती है तब है जादूगरनी खुस्बू से कहती है मैं तुमारे आगे होच जोरती हूँ बेटा, मुझे माफ कर दे, मुझे मेरी गल्दी का एसास हो गया है, प्लीज, मुझे माफ कर दे तु एक दुष्ट जादूगर्णी है, तुझे तो माफ करने का सवाल ही पैदा नहीं होता फिर थोरी ही देर में वो कुलारी जादूगर्णी का सर काट कर उसके धर से अलग कर देती है, इस तरह जादूगर्णी का आंथ हो जाता है, उसके बाद जादूई घर से आवाज आती है मैंने इस दुस्ट जादो गिरने का अंत कर दिया है अब तुम बताओ मैं तुमारी और क्या मदद कर सकती हूँ हे जादोई घास के घर मैं अपने माता पिता से मिलना चाहती हूँ क्या आप मुझे उनसे मिलवा सकते हो प्लीज आप मुझे उनके पास ले चलो उसके बाद वो जादूई घास का घर हवा में उड़ता हुआ दूर समुन्द किराने पहुँच जाता है तबी खुस्बू को उसके माता पिता वहां दिखाई देते हैं अपने माता पिता को देख कर खुस्बू बहुत खुस होती है और उनके गरे लग जाती है उसके बाद खुस्बू के माता पिता खुस्बू से उसे दूर होने की सारी बाते बताते हैं उसके बाद खुस्बू अपने माता पिता को जादूई घास के घर के अंदर ले जाती है और थोड़ी ही देर में वह जादूई घास का घर ओडते हुए खुसबू के गाउं पहुंच जाता है इस तरह खुसबू फिर से अपने माता पिता के साथ हसी खुसी रानी परी की दी हुई जादूई घास के घर में रहने लगती है जादूई पाच फ्रोक वाला घर एक समय की बात है सितलापूर गाउं में पाच बहने नेलम, कंचन, सुनेना, आर्थी और पूजा अपनी बोड़ी मा सुलक्षना के साथ रहा करती थी और सुलक्षना के पती के देहान के बाद सुलक्षना ने लोगों के घर में साथ सफाय का काम करके अपनी पाचों बेटियों का पालन पोशन किया था वो दिन रात लोगों के घरों में काम करके अपनी पांच बीटियों की जरूरतों को पूरा किया करती थी और ऐसी ही उनके दिन बीत रही होती हैं और कुछ दिनों बाद सुलक्षना की सबसे छोटी बीटी पूचा का जनम दिन आने वाला होता है लेकिन उनकी गरीब हालत की वज़े से स्कूल में हर कोई पूचा और उसकी बेहनों का मचा कुडाया करता था ऐसी ही एक दिन पूचा की क्लास की एक लड़की मिनाक्षी अपनी दोस्त कोमल से कहती है कोमल तुछ पता है मेरी ममी मेर लिए बड़े पर पहनने के लिए बहुती सुन्दर और डिजाइनर फ्रॉक लेकर आएंगी और उसे पहन कर तो मैं एकदम परी की तरह लगूंगी अच्छा तुम बताओ तुम क्या पहन कर आने वाली हो मेरे जनम दिन पर मेरी मॉम मेरे लिए फ्रॉक की मैचिंग की बहुती सुन्दर सेंडल लेकर आई है मैं वही पहन कर तुम्हारे बड़े पर आऊंगी अच्छा वो सब तु ठीक है लेकिन क्या तुम इन पांच गरी बहनों को भी अपने बड़े पर बुला रही हो अरे नहीं नहीं इन पांचों को अपने बड़े पार्टी में बुला कर अपने इंस्टर्ट करवानी है क्या इसलिए मैं इन लोगों को अपने बड़े का इंविटेशन नहीं दे रही हूँ तुमने बिल्कुल सही कहा मेनाक्षी इन गरीबों को तो ये भी नहीं पता होगा कि बढ़े रामकी भी कोई चैज होती है इन के लिए तो सारे दिन एक जैसे ही होते है और कहा हम लोगों के हर एक दिन खास होते है और हाँ इन लोगों के पास तो ढंके कपड़े भी नहीं होंगी तो क्या ये लोग हम लोगों के कपड़ों के बरापरी करेंगे इसलिए हम लोगों के डिजाइनर फ्रोग को देख करी अपना मन बहला लेना क्योंकि तुम लोगों की किस्मत में डुजाने फ्रोक पहना तो लिखा ही नहीं है इतना कहकर मिनाक्षी और कॉमल उन पाचों बहनों का बहुत मजाग उड़ाती है तभी पूजा की चारों बहनों को उनकी बाते सुनकर बहुत गुस्सा आता है उसी समय नेलम कहती है तुम लोगों को हमारी गरीबी का इस तरह मजाग उड़ानी का कोई हग नहीं है हम लोग गरीब है तो इसमें हमारी कोई गल्दी नहीं है तुमने बिल्कुल सही कहा नेलम इन लोगों को हमारे इस तरह मजाग नहीं उड़ाना चाहिए और नहीं तो क्या अगर हमारे पिताजी जिन्दा होते तो आज हमारे हालत ऐसी नहीं होती सुने ना दीदी आपे लोगों को मुँ मत लगाए क्योंकि ऐसे लोगों को मुँ लगा कर कोई फायदा नहीं है उसी समय पूजा उन दोनों लड़कियों से कहती है सुनो मिनाक्षी और कोमल अगर आज के बाद तुम दोनों ने हमारी गरीबी को लेकर ज़रा सभी मजाग उड़ाया तो इस बार मैं तुमें छोड़ूंगी नहीं इसलिए चुप चाप यहां से चली जाओ और ये अपनी अमीरी का घमट कहीं और दिखाना हमारे सामने नहीं पूचर इतना कह रही होती है कि उसी समय स्कूल की छुट्टी हो जाती है और वो पाचों बहने अपने घर वापस आ जाती है लेकिन उनके मन में कही न कहीं मिनाक्षी और कोमल की बातों से ठेस पहुचती है जिसकी वज़े से उनके चहरे पर उदासी साफ साफ जाहिर हो रही थी और उनके इन उदास चहरों को देख कर उनकी मा सुलक्षना उनसे पूचती है क्या हुआ मेरी प्यारी बच्चियों आज तुम लोग इतना उधास क्यों लग रही हो कुछ हुआ है क्या मा हमारी गरीबी के वज़े से स्कूल में सारे बच्चे हमारा मजाग उड़ाते है हाँ मा और उनके बाते सुनकर हम लोगों को बहुत बुरा लगता है और मा आपको पता है कुछ दिनों बाद पूजा का जनम दिन आ रहा है और इस वज़े से भी स्कूल में बच्चों ने हमारा बहुत मजाग उड़ाया है हाँ मा क्योंकि उन लोगों को लगता है कि हम लोग नहीं कभी जनम दिन मना सकते हैं और नहीं अच्छे कपड़े पहन सकते हैं तुम लोग चिंता मत करो मेरी बच्चियों मैंने इस बार कुछ पैसे जमा किये हैं इसलिए मैं तुम पाचों को पूजा के जनम दिन पर बहुत ही सुन्दर फ्रॉक ला कर दूँगी फिर मेरी बीटियों का कोई मजाक नहीं उड़ा पाएगा सुलक्षना की बाते सुनकर वो पाचों बहने बहुत खुश हो जाती है और सबसे जादा खुश पूचा होती है क्योंकि इस बार वो भी अपना जनम दिन मना पाएगी और अपने जनम दिन पर वो भी सुन्दर सी फ्रॉक पहनेगी और ऐसे ही कुछ दिन बीच जाते हैं और उसी बीच जब सुलक्षना अपने मालकिन के यहां काम कर रही होती है तबी अचानक जीने से उसका पैर फिसल जाता है और वो नीचे गिर जाती है जिसकी वज़े से उसके पैर में फ्रेक्चर आ जाता है और अपनी मा को इस हालत में देख कर वो पाचों बहने बहुत दुखी हो जाती है मुझे माफ कर देना मेरी बच्चियों क्योंकि मैं तुम लोगों के लिए अब नई फ्रॉक नहीं ले पाऊंगी क्योंकि मैंने जितने भी पैसे जमा किये है वो सब तो मेरे इलाज में लग गए मा आप प्लीज ऐसा मत कहिए हाँ मा हम लोगों को नई कपड़े नहीं चाहिए हाँ मा दीदी बिलकुल सही कह रही है इसलिए मा आप बस अपनी तब्यत का ख्याल रखिए हमें आपके अलावा और कुछ नहीं चाहिए और मा आप चिंता मत करिए देखना एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा इस तरह वो पाँचों बहने अपनी मा को तसल्ली दीती है और इसी बीच कुछ दिन बाद पूचा का जनम दिन आ जाता है लेकिन अभी भी सुलक्षना की तब्यत में जादा सुधार नहीं आया था इसलिए वो इस बार भी अपना जनम दिन नहीं मना पाती है और ऐसे ही वो पाँचों बहने अपने घर के पीछे वाले बगीचे में बैठे एक दूसरे से बाते कर रही होती है पूजा दीदी वैसे सच कहें तो कोमल और मिनाक्षे की किसमत कितनी अच्छी है तुमने सही कहा पूजा उन लोगों के पास भगवान का दिया हुआ सब कुछ है हाँ तुमने सही कहा उनके जिन्दगी में किसी तरह की कोई कमी नहीं है शायद तभी उन लोगों को अपने उपर इतना घमंड है हाँ दीदी आज मिनाक्षे अपना जनम दिन कितने अच्छे से सेलिब्रेट कर रही होगी और यहाँ मेरे पास तो ढंके कपड़े भी नहीं है पहनने के लिए हाँ पूजा तुम सही कह रही हो काश हम लोगों की भी किसमत अच्छी होती तो हम भी तुम्हारा जनम दिन सेलिब्रेट कर पाते इसी तरह वो पाँचों बहने अपनी दुखों को बया कर रही होती है तभी वहाँ अचानक एक सुन्दर सी परी प्रकट हो जाती है और वो उन लोगों की बाते सुनकर बहुत दुखी होती है और उसे उन पाँचों बहनों पर बहुत तरस आता है इसलिए वो उन पाँचों के पार्शाती है और उनसे कहती है सुनो मैं परी लोग से यहां तुम लोगों की मदद करने आई हूँ और तुम्हारे इन दुख भरी बातों को सुन कर मैं तुम लोगों के लिए कुछ करना चाहती हूँ लेकिन भला आप हम लोगों की मदद कैसे करोगी उसे समय वो परी वहाँ पर पांच जादूई फ्रॉग वाले घर प्रकट कर देती है और कहती है ये जादूई पांच फ्रॉग वाले घर है और मैं तुम पांचों को ये देना चाहती हूँ और ये जादूई पांच फ्रॉग वाले घर तुम लोगों की सारी इच्छाओं को पूरी करेगा और अगर तुम लोग चाहो तो तुम लोग इसके अंदर रह भी सकती हो लेकिन हाँ तुम लोगों को एक बात का ध्यान रखना होगा तुम्हें इन जादरी पांच फ्रॉक घर के बारे में किसी को भी नहीं बताना होगा आपका बहुत बहुत शक्रिया परी आज आपने हम पांचो बहनों पर जो उपकार किया है वो हम कभी नहीं भूलेंगे हाँ आज आपकी वज़े से हम गरीब बहने भी खुशी का आनन्द ले पाएंगे इसलिए आपका बहुत बहुत शक्रिया परी और इस तरह से वो पाचों बहने उस बरी का धन्यवाद करती है और वो परी उन लोगों को वो जादी फ्रॉग वाले घर देकर वहाँ से चली जाती है उसके बाद वो पाचों बहने अपनी मा को लेकर अपने अपने जादी फ्रॉग वाले घर में चली जाती है उसी समय नीलम अपने जादी फ्रॉग घर से बोलती है हे जादी फ्रॉग घर आज मेरी छोटी बहन पूजा का जनम दिन है इसलिए उसका जनम दिन सेलिब्रेट करने के लिए तुम मुझे एक केक दे दो और मेरी मा को पहले की तरह बिल्कुल ठीक कर दो नीलम के इतना कहते ही वहाँ पर एक सुंदर सा केक प्रकट हो जाता है और उसकी मा भी पहले की तरह बिल्कुल ठेक हो जाती है और वहीं वो चारो बहने भी अपने अपने जादी फ्रॉग घर से बहुत सारे सुन्दर सुन्दर कपड़े और खाने पीने की चीजे मांगती है और उनकी भी कही हुई सारी इच्छाएं पूरी हो जाती है और उस दिन वो पाँचों बहने भी सुन्दर सुन्दर फ्रॉक पहन कर तयार हो जाती है और पूचा का जनम दिन सेलिब्रेट करते हैं और जब अगले दिन वो पांचों भेहने स्कूल जाती है तो सुनेना और आर्थी मिनाक्षी और कॉमल से कहती है तुम लोगों को तो इस बात का अंदाजा भी नहीं होगा कि इस बार हमने भी अपनी भेहन का जनम दिन कितने अच्छे सेलिब्रेट किया है और हाँ हमने तुमसे भी अच्छी और डिजाइनर फ्रॉग पहनी थी और बहुती स्वादिस्वादिस्ट खाना भी खाया था अरे तुम लोगों को ये जोटे भाने बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम लोगों को तुम्हारी गरीबी के सच्चाई अच्छे से पता है इसलिए फालतों का फेकना बंद करो अरे हम लोग बिल्कुल सच कह रही है हमें एक परी ने जादू पांच फ्रॉक बाले घर दिये है और हम लोग उसे जो कुछ भी मांगती है वो हमारी सारी इच्छाएं पूरी कर देता है हाँ सुनेना बिल्कुल सही कह रही है अगर तुम लोगों को हमारी बातों पर यकीन नहीं होता तुम लोग स्कूल के छुट्टी होने के बाद हमारे साथ हमारे घर चलकर देख सकती हो और इस तरह मिनाक्षी और कोमल आरती और सुनेना की बाते सुनकर हैरान हो जाती है और उस समय वो तीनों बहने वहाँ पर नहीं होती है इसलिए उन्हें इस बात का अंदाजा भी नहीं होता कि उनकी दोनों बहनों ने मिनाक्षी और कोमल को और जादी फ्रॉग घर के मारे में बता दिया है इसलिए जब स्कूल की छुट्टी होने के बाद सुनेना और आरती मिनाक्षी और कोमल को अपने जादी फ्रॉग घर के सामने ले जाकर कहती है ही जादी फ्रॉग घर तुम चल्दी से मुझे स्वादी स्वादिस्ट खाना दे दो लेकिन इस बार सुनेना के ऐसा कहते ही वो जादी फ्रॉग घर वहां से गायब हो जाता है और ऐसी ही आरती भी जब अपने जादी फ्रोग घर से कुछ मांगती है तो उसका भी जादी फ्रोग घर वहां से गायब हो जाता है और इस तरह वो बांकी के जादी तीन फ्रोग घर भी वहां से गायब हो जाती हैं जिस वज़े से उन लोगों की कोई भी इच्छा पूरी न केहनों को इस बात का पता चलता है तो नेलम कहती ए अरतिए और सुनेना ये तुम दोनोंने क्या किया अरे तुम दोनों इतने ना समझ कैसे हो Сकती हो तुम्हें पता है ना उस परी ने हमें क्या कहा था आज तुम दोनों की वजे से सब कुछ खराब हो गया हाँ दीदी आज आप लोगों के लापरवाही की वज़े से वो जादी फ्रोग घर हमारे पास नहीं है अब हम लोग क्या करेंगे तुम से मुझे माफ कर दो हाँ दीदी हम दोनों से बहुत बड़ी गलती हो गई हमें माफ कर दीजिए उसी समय वो परी वहाँ पर फिर से प्रकट हो जाती है और वो कहती है सुनेना और आरती मैंने उन जादी फ्रोग घर के मारे में किसी को बताने से इसलिए मना किया था क्योंकि अगर ये किसी लालची और बेमान इंसान के हाथ लग जाए तो वो लोग इसका गलत उप्योग करेंगे इसलिए अब जब तुम लोगों को अपनी गलती का एहसास हो गया है तो वो जादी पांच फ्रोग घर तुम्हारे पास वापस आ जाएंगे और फिर से तुम्हारी सारे इच्छाओं को पूरी करेंगे लेकिन आगे से इस बात का ध्यान रखना कि उन जादी पांच फ्रोग घर की सच्चाई किसी के सामने ना आपाए अच्छा तो अम मैं चलती हूँ उस परी के वहाँ से जादी ही वो जादी पांच फ्रोग घर वहाँ पर फिर से प्रकट हो जाती है और उस दिन के बात से वो पांचों बहने खुशी-खुशी उर्चादी फ्रोग घर में रहने लगती है और उनके पास अब किसी भी चीज़ की कुई कमी नहीं होती है और वो लोग अपना जीवन खुशी-खुशी व्यतीत करने लगती है